And our next topic is the Cholas, a case study. इसी चैप्टर में अभी अभी हमने डिस्कस किया है सर्दर्न डायनेस्टीज के बारे में, जिनमें हमने द चालुक्यास, द पांड्यास और द पल्लवास के बारे में बात की थी। अब हम बात करेंगे चोलास के बारे में। जो साउथ इंडिया थी उसमें चोलास कब आए, कैसे उनकी उत्पत्ति हुई, किस तरह से वो पावर में आए, किस तरह से उनका अस्तित्व आया, वो स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। The story of the rise of the Cholas in South India is an interesting one. और दूसरी बात इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये थी, Rajendra Chola one, Raj, Raja Raja Chola one and Rajendra Chola one were the most important rulers of this dynasty. इस डायनेस्टी के दो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो रूलर्स थे वो राजा राजा चोला वन और राजेंद्र चोला वन थे। जो राजा राजा चोला वन थे उन्होंने 1985 से 1014 सीई तक रूल किया था और जो राजेंद्र चोला वन थे उन्होंने 1012 टू 1044 सीई तक रूल किया था। जो राजा राजा चोला थे उन्होंने तो सबसे ज्यादा वॉर की पॉलिसी को फॉलो किया था। यहाँ तक कि उन्होंने जो ईस्टर्न चालुक्यास थे उन पर और पल्लवास पर अपना अधिकार करने के लिए उन, अधिकार करने के लिए उन्होंने पॉलिसी ऑफ वॉर का इस्तेमाल किया था। मतलब कोई भी किसी भी चीज पर अगर उन्हें आक्रमण करना है, कोई भी राज्य अपने राज्य में मिलाना है, तो वो एक ही पॉलिसी पर वर्क करते थे हमेशा, और वो थी वॉर, यानी कि युद्ध की नीति वो अपनाते थे। उसके अलावा जो राजेंद्र चोला थे, he was the most famous Chola ruler. जो राजा राजा चोला वन थे उन्हीं का जो सक्सेसर बना था वो बना था राजेंद्र चोला। वो उनके बाद सबसे ज्यादा फेमस चोलाज रूलर जो थे वो राजेंद्र चोला थे। He further strengthened the kingdom by completing the conquest of Sri Lanka. उन्होंने इतना ज्यादा अपने किंगडम को स्ट्रेंथ दे दी थी कि उन्होंने अपना किंगडम साउथ इंडिया से स्टार्ट किया था लेकिन श्रीलंका तक पहुंचा दिया था। He defeated the ruler of Bengal. उसके बाद उन्होंने बंगाल के रूलर को भी हराया और अपनी आर्मी को म्यांमार तक भेज दिया। By the beginning of the thirteenth century the Chola power declined as they lost to the Pandyas. Invasions by the Delhi Sultanate rulers and the rise of the Vijayanagara Empire in Karnataka ended the supremacy of the Cholas. जो चोलास थे वो स्टार्टिंग में जैसे साउथ इंडिया में जो और हमने चालुक्यास पांड्यास के बारे में पढ़ा था और पल्लवास के बारे में पढ़ा था, तो पल्लवास को हराकर ये साउथ इंडिया में आए और आकर अपना राज्य किया। जो राजा राजा वन थे उन्होंने तो युद्ध की नीति को अपनाया था और जो राजेंद्र चोला थे, जो राजा राजा चोला के सक्सेसर थे, उन्होंने भी अपने किंगडम को आगे इतना बढ़ाया कि उन्होंने श्रीलंका तक पहुंचा दिया और उसके बाद उन्होंने फिर बंगाल में भी वहां के रूलर को हराया और अपनी आर्मी को म्यांमार तक भेज दिया। थर्टीन सेंचुरी के स्टार्टिंग में तो उनका सब कुछ अच्छा चलता रहा, लेकिन पांड्यास के हमले के बाद चोलास की जो पावर थी वो डिक्लाइन हो गई। जो पांड्यास थे उन्होंने चोलास पर आक्रमण कर दिया और उनके राज्य को अपने में मिला लिया। उसके बाद जो बचे कुचे उनके बंगाल तक के जो राज्य उन्होंने हड़पे थे, वो बचे कुचे जो उनके राज्य थे, वो दिल्ली सल्तनत के रूलर्स ने हड़प लिए। और उसके बाद जो चोलास की सुप्रीमेसी थी धीरे धीरे कर कर वो खत्म हो गई। अब हम बात करेंगे टेंपल आर्किटेक्चर एंड स्कल्पचर की। जो चोलास थे उनका टेंपल आर्किटेक्चर कैसा था और स्कल्पचर कैसी थी, किस पैटर्न को वो फॉलो करते थे। जो चोलास थे सबसे ज्यादा एक जो कॉमन बात थी टेंपल आर्किटेक्चर में और स्कल्पचर्स में कि जो चोलाज ने जितने भी टेम्पल्स बनाए हैं, जितने भी उन्होंने बनवाए थे स्ट्रक्चर्स, स्कल्पचर्स या टेम्पल्स बनवाए हैं, उनका आर्किटेक्चर ऑलमोस्ट सबका सेम था और उनका बेसिक थीम था लॉर्ड शिवा। जितने भी उनके टेम्पल्स बने हुए थे वो लॉर्ड शिवा के ही थीम पर बनाए गए थे। The most famous temple build by the Cholas is the is the Shiva temple in Thanjavur, known as the Brihadeeswara temple और Raja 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 temple. It was built by Raja Raja Chola I around 1009 CE and is a structural marvel. जो उन्होंने ये टेंपल बनवाया था, राजा राजा चोला वन ने ये टेंपल बनवाया था और ये तंजावुर में लोकेटेड है और इस टेंपल का नाम है बृहदेश्वरा टेंपल और राजा राजा टेंपल। इसकी खासियत ये है कि इसका टावर 61 मीटर्स हाई है और यहाँ तक कि जो इसका वेट है वो 81 टन्स है। To raise the top stone to the height, a slope was built that started at around six and a half kilometer from the temple so that the path would not be too st- steep and the stone could be moved up easily. और उन्होंने इस तरह से जो स्टोन्स थे वो इजीली मूव कर सके, उन्होंने इस तरह से टॉप स्टोन बनवाया था हाइट पर कि जिस तरह से जो पत्थर होते थे उनको कैसे एक जगह से दूसरी जगह पर मूव करना है कि ताकि वो इजीली मूव भी हो जाए और अपनी जगह से हिले भी ना, ताकि किसी को नुकसान ना पहुँचे। जो दूसरा शिवा टेंपल था, another Shiva temple was build by Rajendra Chola one, जो सबसे पहले जो हमने बृहदेश्वरा टेंपल के बारे में बात की थी, this is the picture of the Brihadeeswara temple Thanjavur, ये बनाया था राजा राजा चोला वन ने। और उसके बाद जो दूसरा शिवा टेंपल था वो बनवाया था राजेंद्र चोला वन ने, वो बनवाया था उन्होंने तकरीबन 1025 सीई में। It is an architectural marvel, its vimana is 54.86 metres high. Vimana means जो इनका टावर था वो 80, वो 54.86 मीटर्स पर हाई था। जो फर्स्ट इन्होंने बनवाया था बृहदेश्वरा टेंपल, जो राजा राजा टेंपल था, ये राजा राजा चोला वन ने बनवाया था, ये तो 61 मीटर्स हाई था। लेकिन जो दूसरा टेंपल बनवाया था जो राजेंद्र चोला वन ने बनवाया था वो 54.86 मीटर्स हाई था। The sculptures of the deities in these temples were another highlight of Chola art. These sculptures were mostly of Shiva and his various incarnations and others. मैंने अभी अभी आपको बताया कि जो चोला डायनेस्टी थी, इन्होंने जितने भी अपने टेम्पल्स बनवाए हैं, आर्किटेक्चर जो आर्किटेक्चर फॉलो इन्होंने किया है और जिस तरह से इन्होंने स्ट्रक्चर्स और स्कल्पचर्स जो थे, मोस्टली इनके जो स्कल्पचर्स थे वो शिवा के बने हुए हैं, इनका बेसिक थीम ही शिवा था। These temples were rich and grants of land were given by the Chola kings to their maintenance. और जब इन्होंने इसको बनवाया तो इतना मतलब पैसा खर्च किया इन्होंने कि इसकी मेंटेनेंस पर भी चोला किंग्स जो थे वो काफी अमाउंट खर्च करते थे। Many people were attached to the temple, including cooks, gardeners, singers, musicians, dancers, accountants, watchmen and others. यहाँ तक कि जितने भी इन्होंने टेम्पल्स बनवाए हुए थे उन सभी टेम्पल्स की देखरेख करने के लिए वहाँ पर उनके जो गार्डन्स थे उनकी देखरेख करने के लिए उन्होंने गार्डनर्स को रखा, सिंगर्स, म्यूजिशियंस वहाँ रखे जो दिन रात वहाँ पर गाना गाते थे, वॉचमैन भी उन्होंने रखा ताकि कोई भी आकर मंदिर में ऐसे कोई घुस ना जाए और उसको नुकसान पहुँचाने की कोशिश ना करे। The walls of these temples were adorned with many sculptures. जो दीवारें थी उन टेम्पल्स की वो बहुत सारी जो स्कल्पचर्स थे उनसे सजाई गई थी। जो एक हम देखते हैं नटराजन जो मूर्ति हम देखते हैं वो ब्रॉन्ज का बना हुआ है। This is the picture of a bronze Nataraja statue from the Chola period 1000 CE। जो हम लोग देखते हैं, जो आ, नटराजा स्टैचू हम लोग देखते हैं जो ब्रॉन्ज का बना हुआ है वो चोला टाइम पीरियड पर ही बनाया गया था। और जो सबसे ज्यादा खास बात थी चोला डायनेस्टी की वो बात ये थी कि इनके जो स्कल्पचर्स हैं, जो मंदिर में इन्होंने मूर्तियाँ बनवाई हुई हैं या जितनी मूर्तियों से इन्होंने अपने महल को भी सजाया हुआ था वो सारी ज्यादातर ब्रॉन्ज की बनी हुई थी। यहाँ तक कि उन्होंने जो वैक्स का जो प्रोसेस है वो भी इस्तेमाल करके उन्होंने बहुत सारे स्टैचूज जो है वैक्स मॉडल्स के भी बनवाए थे। ब्रॉन्ज, स्टोन और वैक्स मॉडल, ये तीन इनकी सबसे ज्यादा खासियत थी कि इन्हीं तीनों मेटल्स के ही इनके स्कल्पचर्स बने हुए थे। इसके अलावा इन्होंने किसी का भी सिल्वर या गोल्ड मेटल का इस्तेमाल नहीं किया। अब हम बात करेंगे the administration of the empire. जो चोला एडमिनिस्ट्रेशन है it was considered as one of the best during the medieval times. आपको पता है सेवंथ क्लास में हम मेडिवल हिस्ट्री के बारे में पढ़ रहे हैं। जो चोला एडमिनिस्ट्रेशन है ये मेडिवल टाइम का सबसे बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन था। The detail of this their administration are found in the temple inscriptions and the copper inscriptions of that period. जो इनके इंस्क्रिप्शंस हमारे पास अवेलेबल हैं कि किस तरह से इन्होंने अपना एडमिनिस्ट्रेशन की जो डिटेल्स हैं कि किस तरह का शासन ये अपने राज्य में करते थे, उसके रिगार्डिंग जितनी भी हमारे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है वो इनके जो टेम्पल्स में इंस्क्रिप्शंस होते थे, जो दीवार पर इन्होंने इंस्क्रिप्शंस बनाए हुए हैं, लिखे हुए हैं, उनसे हमें इनके एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रक्चर के बारे में पता चलता था कि इन्होंने अपने एम्पायर को कितने कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ था।
अब हम बात करेंगे यहाँ पर चोला एम्पायर के बारे में कि इन्होंने अपने एम्पायर को कितनी कैटेगरीज में डिवाइड किया था। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि जो चोला एम्पायर था उसे इन्होंने डिवाइड किया हुआ था। इसे सबसे बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रक्चर क्यों कहा जाता है, इस डायग्राम के जरिए हम समझेंगे। जो चोला एम्पायर था इन्होंने अपने किंगडम को डिवाइड किया था मंडलम्स और प्रोविंसेस में। उसके बाद इन्होंने प्रोविंसेस को डिवाइड किया हुआ था वलनाडूज और डिस्ट्रिक्ट्स में। सबसे पहले इन्होंने प्रोविंसेस में डिवाइड किया, फिर इन्होंने डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड किया। आगे चलकर भी इन्होंने अपने डिस्ट्रिक्ट्स को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। एक इन्होंने नाडूज और विलेज, विलेज में डिवाइड किया डिस्ट्रिक्ट्स को, और दूसरा इन्होंने सिटीज एंड टाउन्स में डिवाइड किया। जो विलेजेस में डिवाइड किया हुआ था, यहाँ पर इन्होंने अपने विलेजेस को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। एक था ब्राह्मण और दूसरा था नॉन ब्राह्मण्स। और जो सिटीज थी इनको इन्होंने डिवाइड किया था मर्चेंट्स एंड ट्रेडर्स में। तो जो चोला एम्पायर था वो डिवाइड किया था पहले प्रोविंसेस, फिर डिस्ट्रिक्ट्स, डिस्ट्रिक्ट्स को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया villages and cities and towns. Villages को टू पार्ट्स में डिवाइड किया ब्राह्मण्स एंड नॉन ब्राह्मण्स, और सिटीज को इन्होंने डिवाइड किया मर्चेंट्स एंड ट्रेडर्स में। अब हम बात करेंगे एग्रीकल्चर एंड इरिगेशन की। इनका एग्रीकल्चर किस किस तरह का था और ये किस तरह की इरिगेशन टेक्निक और पैटर्न को फॉलो किया करते थे। आपको पता है कि अभी हम लोग साउथ की ही डायनेस्टी की बात कर रहे हैं, तो जो चोलास थे वो साउथ डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, तो डेफिनेटली ये साउथ की ही रिवर्स का यहाँ पर जिक्र होगा, क्योंकि ये कावेरी रिवर इनके एरिया में आती थी, तो डेफिनेटली ये कावेरी रिवर का ही वाटर इस्तेमाल करते थे इरिगेशन में। और यहाँ तक कि जो इनका मानसून आता था यहाँ पर, तो वो मानसून इतना ज्यादा ओवरफ्लोड हो जाता था कि कई बार तो जो इनकी नदियां हैं वो किनारों तक ही पानी भर जाता था और वो किनारों तक ही पूरा बहने लग जाती थी। और इसका सबसे बेस्ट बेनिफिट इनको ये मिलता था कि अगर मानसून इनका टाइम पर आया तो इनकी जो पानी होता था कावेरी रिवर में, वो पानी इतना ज्यादा भर जाता था कि वो ऊपर से जो किनारों तक भी पानी भरकर चलता था तो वो अपने साथ फर्टाइल सॉइल लेकर आता था और किनारों पर साथ साथ फर्टाइल सॉइल जो थी वो इकट्ठी होती रहती थी। लोग उस सॉइल का इस्तेमाल करते थे इरिगेशन में। और सबसे ज्यादा जो ये पानी देते थे ये कल्टीवेशन ऑफ राइस, सबसे ज्यादा जो ये चोलास थे ये राइस की खेती करना ज्यादा पसंद करते थे, क्योंकि यहाँ पर जो भी इनका एनवायरनमेंट था, जो इनकी सॉइल स्ट्रक्चर है कि किस तरह से इनका जो सॉइल है वो सबसे ज्यादा राइस की एग्री राइस की एग्रीकल्चर के लिए सुटेबल थी, क्योंकि जो साउथ की सॉइल्स होती हैं वो वीट के लिए इतना ज्यादा सुटेबल नहीं होती है, वो राइस और कॉटन के लिए ज्यादा सुटेबल होती है। तो जो साउथ डायनेस्टीज थी चोलास से ये राइस की कल्टीवेशन को ज्यादा इंपॉर्टेंस देते थे। The farmers paid revenue to the kings, जो फार्मर्स थे वो रिवेन्यू पे करते थे किंग को। Many inscriptions found from the Chola period describe the revenue system of the Cholas. और जो चोलास का रिवेन्यू सिस्टम कैसा था इसके रिगार्डिंग भी बहुत सारे इंस्क्रिप्शन हमें मिली हुई हैं जो ये बताती हैं कि जो चोलास थे उनका रिवेन्यू सिस्टम कैसा था और वो कैसे रिवेन्यू सिस्टम को फॉलो करते थे। अब यहाँ पर एक मैप दिया हुआ है।
Medieval India Chola time period जो चोला टाइम पीरियड था, उसके बारे में बात करने से पहले मैं एक बार आपको ये बताना चाहूँगी कि जो हमने डायनेस्टीज का इस चैप्टर में पढ़ा है, जो हमने डायनेस्टीज पढ़ी थी उसमें चंदेलास, परमार्स के बारे में हमने पढ़ा था, पालास के बारे में हमने पढ़ा था। अभी हम बात कर रहे हैं सर्दर्न डायनेस्टीज के बारे में। तो जो ये इतना एरिया है ये साउथ डायनेस्टीज को कवर करता है। This is the location of the Rashtrakutas, this is the location of the Cheras, Pandyas and Cholas. जो चोलास डायनेस्टी यहाँ पर आती है, आप देख सकते हैं कि इसके पास कौन सी रिवर फ्लो कर रही है, कावेरी रिवर। तो जो चोलास थे ये कावेरी रिवर का वाटर ही इस्तेमाल करते थे फॉर एग्रीकल्चर एंड कल्टीवेशन। जो इरिगेशन के लिए वो इस्तेमाल करते थे कावेरी रिवर का वाटर यूज करते थे। और इसके आसपास इतनी सारी जो सॉइल थी वो इतनी फर्टाइल हो जाती थी मानसून आने के बाद कि वो इस सॉइल का इस्तेमाल आराम से राइस की कल्टीवेशन के लिए करते थे। और चावल की खेती इतनी अच्छी होती थी इनके आसपास कि ये उसको इम्पोर्ट, जो इनके पास किसी चीज़ की अगर कमी है तो ये इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट में उसका बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते थे। जो फार्मर्स थे वो अपने राजा को रेवेन्यू पे करते थे। और इसके बारे में मैंने अभी आपको बताया है कि जो बहुत सारे इंस्क्रिप्शन हमें मिले हैं जो ये बताते हैं कि ये किस तरह का रेवेन्यू सिस्टम फॉलो करते थे। Practice zone two, what made the Chola administration best during the medieval times. इसी प्रैक्टिस जोन टू में मैंने आपको पहले बताया था कि जो चोला एडमिनिस्ट्रेशन है वो क्यों इतना ज्यादा बेस्ट था। This is the answer of the question number two of practice zone, question number one of practice zone two. This is the diagram. जो चोला एम्पायर था ये कैसे इन्होंने डिवाइड किया हुआ था, provinces, districts, villages, towns. Villages are divided into two parts, Brahmins and non Brahmins. Cities and towns are merchants and traders. So this is the answer of question number one of practice zone two. Now come to question number two, explain the art and architecture of the Cholas. इसमें आपको बताना है कि जो चोलास इनका आर्ट एंड आर्किटेक्चर स्ट्रक्चर कैसा था, कि इनका जो आर्किटेक्चर स्ट्रक्चर था इसका बेसिक थीम क्या था, लॉर्ड शिवा।